हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ सौ फायदों वाला एक ऐसा दूध जो आपको सेहतमंद बनाने के साथ साथ कमजोरी और बीमारी से भी सुरक्षा देगा। ये एनर्जी बूस्टर मिल्क न केवल आपकी हड्डियों को स्ट्रोंग करेगा, बल्कि इसे पीने से आपकी इम्यूनिटी केवल सात दिनों में काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और अगर आपको पीरियड्स में पेन होता है या कमजोरी फील होती है तो ये मिल्क पीरियड्स में होने वाली हर एक प्रॉब्लम से आपको रिलीफ भी दिलाएगा। ये मिल्क आपके लिए कोई जादू की छड़ी से कम नहीं होगा। और साथ में इसके साथ हम एक इजी सा डेजर्ट भी बनाएंगे। तो फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बाउल में हम पाँच पिस्ता, दो अखरोट, चार बादाम, चार काजू, पाँच से छः किशमिश, दो अंजीर, दो खजूर और दो इलायची ले लेंगे और सभी चीज़ों को हम एक बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। और फिर ड्राई फ्रूट्स में पानी डालकर उसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर और सभी चीज़ों को पानी में एक घंटे के लिए सोख होने के लिए छोड़ देंगे। आप इसमें अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स को डाल सकते हो और जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद ना हो उसे स्किप भी कर सकते हो। एक घंटे हो चुके हैं तो अब हम इसमें थोड़ा सा मिश्री डालकर इसको अच्छे से ब्लेंड करके इसका एक पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। क्योंकि हमने इसमें खजूर भी डाला है तो आप इसमें थोड़ा सा ही मिश्री ऐड करें, अदरवाइज़ यह ज़्यादा मीठी हो जाएगी। और इसका हमें एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाकर रेडी करना है। अब हम एक कढ़ाई में एक गिलास दूध डालेंगे और उसी ग्लास से हम इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे। साथ में हमने जो पेस्ट बनाकर रेडी किया है वो भी इसमें हम डाल देंगे। और अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करके इसको ढककर 10 मिनट बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। आप इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर से मिलाएं ताकि ये जो मिल्क है वो बॉईल होने के बाद ज़्यादा गाढ़ी ना हो जाए, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स भी डाले हैं तो अगर आप इसमें पानी नहीं डालोगे तो ये काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाएगा। 10 मिनट तक दूध को अच्छे से पकाने के बाद हम ढक्कन हटाकर इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को ऑफ करके इसे छान लेंगे। तो रेडी है हमारी मल्टीपल बेनिफिट वाली मिल्क। और इसका टेस्ट मुझे थोड़ा-थोड़ा हॉर्लिक्स की तरह लग रहा था। आजकल के बिजी शेड्यूल और भागदौड़ की ज़िंदगी में हर कोई चाहता है बीमारियों से दूर रहना, तो मेरे कहने पर इस हेल्दी से मिल्क को बनाकर एक बार ज़रूर से ट्राई करना। अगर आपको हॉर्लिक्स पसंद है तो आपको ये मिल्क भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अब ये जो मिक्सचर छानने के बाद बचा है उसे हम फेंकेंगे नहीं, बल्कि इससे हम एक इजी सा डेजर्ट बनाएंगे। इसके लिए मिक्सचर में हम थोड़ा सा चीनी और थोड़ा सा दूध डालकर मिक्सचर को पाँच मिनट अच्छे से पकाएंगे। फ्लेवर के लिए हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा केसर भी डाल सकते हो। और अब हम इसे ढककर पाँच मिनट अच्छे से कुक होने के लिए छोड़ देंगे।
पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को हम ऑफ करके इस डेजर्ट को प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेंगे। अब आप चाहो तो इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाकर इसको डार्क चॉकलेट में डिप कर सकते हो और एयर टाइट डब्बे में डालकर फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हो। और जब भी मीठा खाने की क्रेविंग हो तो इस हेल्दी से लड्डू को खा सकते हो। ये लड्डू खाने में काफ़ी ज़्यादा चॉकलेटी और यमी लगती है, बट अभी मैंने इसके लड्डू नहीं बनाए हैं, इसे सिंपल रखा है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हो या फिर मेल्टेड चॉकलेट में डिप करके भी खा सकते हो। तो आपको मेरी ये हेल्दी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना।